जोहार दोस्तों, मैं Smriti ऐश्वर्या आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel study with Smriti में। आज की क्लास में मैं आप लोगों को झारखंड का बजट 2021-22 से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर कराऊँगी, जो कि व्याख्या के साथ होगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को और लेते हैं आज का पहला प्रश्न। तो आज का पहला प्रश्न है कि चतरा जिला के अंतर्गत वृहद भेड़ प्रजनन प्रक्षेत्राधीन बकरा विकास के लिए गोट ई स्टेट विकास करने की योजना का संचालन किया जाना है। इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर ए है कि दूध और मांस का उत्पादन को बढ़ाना है। अब हम लोग इसी को डिटेल में जानेंगे कि बजट में क्या प्रावधान किया गया है इससे संबंधित। कि चतरा जिला के अंतर्गत वृहद भेड़ प्रजनन प्रक्षेत्राधीन बकरा विकास के लिए गोट ई एस्टेट विकास करने की योजना का संचालन किया जाना है। इसका मुख्य उद्देश्य दुग्ध और मांस का उत्पादन को बढ़ाना है। इस योजना के संचालन से सरकार को राजस्व की प्राप्ति भी होगी। ये जो योजना चलाई जा रही है, इसके संचालन से सरकार को राजस्व की प्राप्ति होगी। चलिए अगला प्रश्न है कि वित्तीय वर्ष 2019-20 में अनुमानित कुल दूध उत्पादन प्रतिदिन कितना लीटर था? बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो वित्तीय वर्ष 2019-20 में अनुमानित कुल दूध उत्पादन प्रति लीटर जो था वो प्रतिदिन अड़सठ लाख लीटर था। एक दिन में अड़सठ लाख लीटर दूध का उत्पादन हो रहा था वित्तीय वर्ष 2019-20 में। अगला प्रश्न है कि वित्तीय वर्ष 2021-22 में प्रतिदिन लगभग कितना लीटर दूध का उत्पादन का लक्ष्य है? तो अभी 2021-22 में प्रतिदिन लगभग 80 लाख लीटर प्रतिदिन दूध के उत्पादन का लक्ष्य रखा गया है कि एक दिन में 80 लाख लीटर दूध का उत्पादन करना है। अब चलिए थोड़ा सा हम लोग इसको डिटेल में देखें। वित्तीय वर्ष 2019-20 में अनुमानित कुल दूध उत्पादन अड़सठ लाख लीटर प्रतिदिन है तथा वित्तीय वर्ष 2020-21 में प्रतिदिन तिहत्तर दशमलव पाँच जीरो लाख लीटर दूध उत्पादन का अनुमान है। और ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि 2020-21 में तिहत्तर दशमलव पाँच जीरो लाख लीटर दूध का उत्पादन हुआ होगा एक एक दिन में। झारखंड मिल्क फेडरेशन के द्वारा राज्य के 16 जिलों में अब तक छः सौ उनहत्तर मिल्क फूडिंग पॉइंट से संबंधित कुल दो हज़ार तीन सौ बहत्तर गाँव और उन्नीस हज़ार छः सौ तीस दूध उत्पादकों को जोड़ करके औसतन एक लाख दो हज़ार लीटर दूध प्रतिदिन संग्रहित करते हुए प्रत्येक माह लगभग दस करोड़ रुपए का की राशि दूध उत्पादकों के निजी बैंक खाता के माध्यम से भुगतान किया जा रहा है। और इसी वित्तीय वर्ष 2021-22 में प्रतिदिन लगभग 80 लाख लीटर दूध उत्पादन करने का लक्ष्य भी निर्धारित किया गया है। तो प्रतिदिन कितने लाख लीटर दूध उत्पादन कर, करने का लक्ष्य रखा गया है झारखंड में? तो ये लक्ष्य रखा गया है इस बार बजट 2021-20 के अंतर्गत 80 लाख लीटर प्रतिदिन।
अगला जो प्रश्न है वो है कि झारखंड मिल्क फेडरेशन के माध्यम से दूध उत्पादन, संग्रहण, विधायन और विपणन के लिए आधारभूत संरचनाओं के सुदृढ़ मतलब उसको सुदृढ़ीकरण एवं विस्तार हेतु किन दो जगहों पर नए डेयरी प्लांट स्थापित किए जाने की योजना है? तो जमशेदपुर और गिरिडीह में इन दो जगह पर नया डेयरी प्लांट जो है वो स्थापित किया जाएगा। थोड़ा सा लोग इसको डिटेल में देखें। झारखंड मिल्क फेडरेशन के माध्यम से दूध उत्पादन, संग्रहण, विधायन एवं विपणन के लिए आधारभूत संरचनाओं के सुदृढ़ीकरण एवं विस्तार के लिए जमशेदपुर तथा गिरिडीह में नए डेयरी प्लांट एवं रांची में मिल्क प्रोडक्ट प्लांट एवं मिल्क पाउडर प्लांट की स्थापना प्रस्तावित है। रांची में क्या खुलेगा? तो रांची में खुलेगा मिल्क प्रोडक्ट प्लांट और मिल्क पाउडर प्लांट, और गिरिडीह और जमशेदपुर में इन सभी उद्देश्यों के साथ डेयरी प्लांट जो है वो खोला जाएगा। चलिए लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि संस्थागत दूध संग्रहण के, एक मिनट, फ़ोन को थोड़ा सा मैं स्विच ऑफ कर दूं। देखिए अगला प्रश्न है कि झारखंड मिल्क नहीं, प्रश्न नंबर थर्टी है कि संस्थागत दूध संग्रहण के संवर्धन एवं विस्तार के लिए ग्रामीण दूध उत्पादकों के द्वारा झारखंड मिल्क फेडरेशन को आपूर्ति किए गए दूध के लिए कितने रुपए प्रति लीटर की दर से प्रोत्साहन मूल्य उपलब्ध कराया जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा एक रुपया। थोड़ा सा हम लोग इसको डिटेल में देखें। संस्थागत दूध संग्रहण के संवर्धन और उसके विस्तार के लिए ग्रामीण दूध उत्पादकों के द्वारा झारखंड मिल्क फेडरेशन को आपूर्ति किए गए दूध के लिए एक रुपया प्रति लीटर की दर से प्रोत्साहन मूल्य उपलब्ध कराए जाने प्रस्तावित है बजट 2020 21-22 में। अगला प्रश्न है कि वित्तीय वर्ष 2021-22 में कितना मीट्रिक टन मछली के उत्पादन का लक्ष्य झारखंड में निर्धारित किया गया है? तो झारखंड में वित्तीय वर्ष 2021-22 में दो लाख पैंसठ हज़ार मीट्रिक टन मछली के उत्पादन का लक्ष्य रखा गया है। दो लाख पैंसठ हज़ार मीट्रिक टन कितना उत्पादन कर देना है मछली का। तो थोड़ा सा लोग इसको डिटेल में देखें। चालू वित्तीय वर्ष 2020-21 में सभी स्रोतों से मछली उत्पादन के कुल दो लाख चालीस हज़ार मीट्रिक टन के लक्ष्य के विरुद्ध माह जनवरी 2021 तक एक लाख नब्बे हज़ार चार सौ पच्चीस मीट्रिक टन मछली का उत्पादन हो चुका है और आने वाले वित्तीय वर्ष 2021-22 में दो लाख पैंसठ हज़ार मीट्रिक टन मछली के उत्पादन का भी लक्ष्य जो है वो निर्धारित कर दिया गया है।
तो पिछली बार कितना निर्धारण था? तो दो लाख चालीस हज़ार, उसके आधार पर देखा जाए तो एक लाख नब्बे हज़ार चार सौ पच्चीस मीट्रिक टन मछली का उत्पादन किया जा चुका है। और एक नया लक्ष्य निर्धारित किया गया है कितना मीट्रिक टन मछली उत्पादन करने का, तो ये रखा गया है दो लाख पैंसठ हज़ार मीट्रिक टन मछली उत्पादन करने का। अब अगला प्रश्न है कि किस जिले के अंतर्गत भूमिगत पाइपलाइन के माध्यम से मसलिया मेगा लिफ्ट सिंचाई योजना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मसलिया मेगा लिफ्ट सिंचाई योजना। अब देखिए बजट में है और करंट अफेयर्स का ये भाग है, तो ये आपसे प्रश्न भी यहाँ से पूछा जा सकता है। इसके क्रियान्वयन आगामी वर्ष 2021-22 में प्रारंभ किया जाना है। तो ये जो कि मतलब वो किस ज़िले में मसलिया मेगा लिफ्ट सिंचाई योजना का संचालन किया जाना है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। क्या होगा इसका आंसर? तो पलामू में, पलामू में मसलिया मेगा लिफ्ट सिंचाई योजना का क्रियान्वयन आने वाले वर्ष 2021-22 में इसमें प्रारंभ किया जाना है। थोड़ा सा हम लोग इसको डिटेल में देखें क्या है ये। तो राज्य के संथाल परगना के क्षेत्र में आदिवासी बहुल दुमका जिले के अंतर्गत भूमिगत पाइपलाइन के माध्यम से, देखिए ये इसका आंसर ये डी नहीं होगा, दुमका यहाँ लिख रहे हैं आप, क्या है देखिए आंसर इसका दुमका होना चाहिए, ये पलामू नहीं होगा, दुमका होगा। ठीक है, तो आप इसको सही कर लीजिएगा, यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक था, दुमका में होगा, दुमका में होगा ये। चलिए थोड़ा सा लोग डिटेल में देखें। संथाल परगना के क्षेत्र में आदिवासी बहुल दुमका जिले के अंतर्गत भूमिगत पाइपलाइन के माध्यम से मसलिया मेगा लिफ्ट सिंचाई योजना का क्रियान्वयन आगामी वर्ष 2021-22 में प्रारंभ किए जाने का कार्यक्रम निर्धारित किया गया है। अब अगला प्रश्न है कि वर्षों पूर्व निर्मित जीर्ण शीर्ण योजनाओं के विकास, पुनरुद्धार व आधुनिकीकरण के कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए कितनी पुरानी सिंचाई योजनाओं के नहरों के लाइनिंग का कार्य आने वाले वर्ष में कराए जाने का प्रस्ताव है? तो बारह होगा, बारह पुरानी सिंचाई योजनाओं के नहरों की लाइनिंग का कार्य आने वाले वर्ष में कराए जाने का प्रस्ताव है। थोड़ा सा लोग इसको डिटेल में देखें। वर्षों पूर्व निर्मित जीर्ण शीर्ण योजनाओं के विकास, पुनर्-, पुनरुद्धार और आधुनिकीकरण के कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए बारह पुरानी सिंचाई योजनाओं के नहरों के लाइनिंग का कार्य आगामी वर्ष में किए जाने का प्रस्ताव है, बारह पुरानी सिंचाई योजनाओं का। अगला प्रश्न है कि राज्य के पठारी भौगोलिक पठारी भौगोलिक स्थलाकृति के कारण लघु सिंचाई योजना की सार्थकता का एवं सार्थकता एवं उपादेयता बनाए रखने के लिए कितनी जमींदारी बांधों के जीर्ण, जीर्णोद्धार का कार्य आगामी वर्ष में कराए जाने का कार्यक्रम निर्धारित है? तो ये हो जाएगा सौ। तो राज्य का जो देखिए झारखंड जो है वो पठारी क्षेत्र है। यहाँ की भौगोलिक स्थलाकृति के कारण जो लघु सिंचाई योजना है तो वो थोड़ा कठिन होता है, लेकिन उसकी सार्थकता और उपादेयता को बनाए रखने के लिए सौ बांधों के जीर्णोद्धार का कार्य आगामी आने वाले जो वर्ष हैं उसमें कराए जाने का कार्यक्रम निर्धारित है। जो सौ पहले से जिस जिसको जीर्ण शीर्ण अवस्था में था लघु सिंचाई योजना तो उसको फिर से चालू कराने का कार्यक्रम रखा गया है बजट में, तो बजट 2021-22 में। अगला प्रश्न है कि आशा के जरिए राज्य के बीस दशमलव आठ लाख परिवारों को आजीवा, आजीविका के सशक्त माध्यम से जोड़ा गया है। आशा का पूरा नाम क्या है, विस्तृत नाम क्या है? और आपको मैंने बताया है डायन प्रथा के उन्मूलन के लिए जो छुटनी महतो जी हैं, जो आशा के द्वारा ही संचालित जो पुनर्वास केंद्र है उसको उसको चलाती हैं और आशा की ही सरायकेला खरसावां इकाई की वो निदेशक भी हैं। तो इस आशा का पूरा रूप क्या है? तो इसी आशा को आजीविका संवर्धन हुनर अभियान के नाम से भी जाना जाता है। इसी का शॉर्ट नेम है आशा, आजीविका संवर्धन हुनर अभियान। तो इसका उसको छोटे में शॉर्ट में आशा को आजीविका संवर्धन हुनर अभियान को आशा कहते हैं। अगला प्रश्न है कि आशा के जरिए राज्य के अगले वित्तीय वर्ष में और कितने अतिरिक्त परिवारों को जोड़ने का लक्ष्य राज्य सरकार ने रखा है? तो आशा के जरिए राज्य के अगले वित्तीय वर्ष में, ये जो नया वित्तीय वर्ष होगा उसमें अतिरिक्त परिवार 26 लाख अतिरिक्त परिवारों को जोड़ने का लक्ष्य रखा गया है। तो आजीविका संवर्धन हुनर अभियान यानी कि आशा, इसके जरिए राज्य के बीस दशमलव आठ लाख परिवारों को आजीविका के सशक्त माध्यम से जोड़ा जा चुका है, जोड़ा गया है कितने? बीस दशमलव आठ लाख। और अगले वित्तीय वर्ष में 26 लाख अतिरिक्त परिवारों को जोड़ने का भी लक्ष्य रखा गया है। नेक्स्ट प्रश्न है कि ग्रामीण विकास से संबंधित अनुदान तथा प्रशिक्षण के साथ सखी मंडलों के द्वारा निर्मित उत्पादकों को किस ब्रांड के जरिए नई पहचान राज्य सरकार के द्वारा दिया जा रहा है? तो ग्रामीण विकास विभाग से संबंधित अनुदान तथा प्रशिक्षण के साथ साथ सखी मंडल के द्वारा निर्मित उत्पादों को पलाश ब्रांड के जरिए एक नई पहचान राज्य सरकार के द्वारा दिया जा रहा है। कौन सा ब्रांड हो गया? तो ये पलाश ब्रांड। मैंने आप लोगों को करंट अफेयर्स में पलाश ब्रांड के बारे में भी बताया था।
अब सखी मंडल के द्वारा जो भी सामान निर्मित होगा तो उसको पलाश ब्रांड दे करके एक नया पहचान दिया जाएगा सरकार के द्वारा। अब थोड़ा हम लोग इसका व्याख्या देख लें। अनुदान तथा प्रशिक्षण के साथ सखी मंडलों के द्वारा निर्मित उत्पादकों को पलाश ब्रांड के ज़रिए एक नई पहचान दे करके करीब दो लाख ग्रामीण महिलाओं की आमदनी में बढ़ोतरी सुनिश्चित की जा रही है। अब इससे किसको किसको कितने महिलाओं को फ़ायदा होगा तो दो लाख ग्रामीण महिलाओं की आमदनी बढ़ जाएगी इससे। और नई पहचान मिलेगी उनके प्रोडक्ट को, उनके द्वारा जो बनाए जा रहे सामान को और किस ब्रांड के थ्रू उनको सरकार आगे बढ़ाएगी तो ये पलाश ब्रांड है तो इनके आय भी बढ़ जाएगी और अब तक लगभग एक करोड़ रुपए का कारोबार इसके अंतर्गत किया जा चुका है। अगला प्रश्न है कि राज्य सरकार के द्वारा संचालित जोहार योजना के अंतर्गत अब तक कुल कितने उत्पादक समूह का निर्माण किया जा चुका है? तो राज्य सरकार के द्वारा संचालित जो जोहार परियोजना है, इसके द्वारा अब तक तीन हज़ार नौ सौ इक्कीस उत्पादक समूह का निर्माण किया जा चुका है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, तीन हज़ार नौ सौ इक्कीस उत्पादक समूह का उत्पादक समूह का निर्माण किया जा चुका है। अब चलिए हम लोग इसका डिटेल में देखें। ठीक है, जोहार परियोजना। अब इस परियोजना के अंतर्गत अब तक कुल तीन हज़ार नौ सौ इक्कीस उत्पादक समूहों का निर्माण किया जा चुका है और इसी के माध्यम से दो लाख तेरह हज़ार परिवारों को विभिन्न उत्पादनों के लिए जोड़ा गया है। आने वाले वित्तीय वर्ष 2021-22 में कुल चार हज़ार उत्पादक समूहों का निर्माण किया जाना है और इसके माध्यम से दो लाख दस हज़ार परिवारों को विभिन्न उत्पादों को उत्पादन से जोड़ने की योजना है। अगला प्रश्न है कि मनरेगा योजना के तहत वित्तीय वर्ष 2020-21 में कितनी योजनाओं को पूरा किया गया है? तो मनरेगा योजना के तहत वित्तीय वर्ष 2020-21 में चार चार हज़ार, चार लाख सत्रह हज़ार आठ सौ पचहत्तर योज, योजनाओं को पूरा किया गया है। चार लाख सत्रह हज़ार आठ सौ पचहत्तर। मनरेगा योजना प्रारंभ होने के पश्चात पहली बार राज्य के लिए निर्धारित मानव दिवस सृजन के लक्ष्य का तीन बार पुनरीक्षण किया गया और वर्तमान में एक हज़ार एक सौ पचास लाख मानव दिवस का सृजन किया गया। वर्तमान वित्तीय वर्ष में चार लाख सत्रह हज़ार आठ सौ पचहत्तर योजनाओं को पूरा किया गया और कुल आठ लाख चौरासी हज़ार दो सौ सत्तर योजनाओं पर कार्य जारी है। अब अगला प्रश्न है कि झारखंड राज्य में गरीब ग्रामीण तथा आदिवासी जीवन स्तर को बेहतर करने के उद्देश्य से भारत रूरल लाइवलीहुड फाउंडेशन, जिसको शॉर्ट में क्या कहते हैं, बी आर एल एफ, इसके द्वारा किस विभाग के सहयोग से राज्य में 24 नवंबर सी एफ नहीं 24 नॉन सी एफ टी प्रखंडों में एम ओ यू पर कार्य आरंभ किया जा रहा है? तो इसका आंसर हो जाएगा किस विभाग के सहयोग से राज्य में 24 नॉन सीएफटी प्रखंडों में एमओयू किया जा रहा है? तो ये विभाग है ग्रामीण विकास विभाग। अगला प्रश्न है कि Bharat rural livelihood foundation BRLF के द्वारा ग्रामीण विकास विभाग के सहयोग से झारखंड राज्य के कितने जिलों के 24 प्रखंडों में एमओयू पर कार्य आरंभ कर दिया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा छः जिलों के 24 प्रखंडों में एमओयू पर कार्य प्रारंभ कर दिया गया है। अब थोड़ा सा हम लोग इसको डिटेल में देखें। झारखंड राज्य में ग्रामीण तथा आदिवासियों के जीवन स्तर को अच्छा करने के उद्देश्य से, बेहतर करने के उद्देश्य से Bharat rural livelihood foundation BRLF के द्वारा ग्रामीण विकास विभाग के सहयोग से झारखंड राज्य के छह जिले, जो कौन कौन से जिले हैं ये, तो ये है गुमला, खूंटी होना चाहिए, झूठी लिखा हुआ है, टाइपिंग एरर है, पश्चिमी सिंहभूम, पाकुड़, साहेबगंज, गोड्डा। इसके अंतर्गत कुल ये छः जिले हैं, कुल 24 नॉन सीएफटी प्रखंडों में एमओयू पर कार्य आरंभ किया गया है। इस पार्टनरशिप में मनरेगा कार्यक्रम की निधि का बेहतर उपयोग करते हुए integrated natural resource management INRM इसके सिद्धांत के आधार पर वाटर शेड अप्रोच को अपनाते हुए लैंड एंड वाटर ट्रीटमेंट का कार्य किया जाएगा। अगला प्रश्न है कि बिरसा हरित ग्राम योजना के अंतर्गत बीस हज़ार एकड़ लक्ष्य के विरुद्ध कुल कितने एकड़ में आम एवं मिश्रित बागवानी का कार्य वित्तीय वर्ष 2020-21 में किया गया है? तो ये किया गया है छब्बीस हज़ार एकड़। तो बीस हज़ार एकड़ लक्ष्य रखा गया था, लेकिन इसके मतलब बिरसा हरित ग्राम योजना के अंतर्गत 2020-21 में, लेकिन इस लक्ष्य के विरुद्ध ज़्यादा काम हुआ है और छब्बीस हज़ार एकड़ पर आम और मिश्रित बागवानी का कार्य वित्तीय वर्ष 2020-21 में किया गया है। तो बिरसा हरित ग्राम योजना के अंतर्गत बीस हज़ार एकड़ लक्ष्य के विरुद्ध छब्बीस हज़ार एकड़ में गाँव एवं गाँव एवं मिश्रित बागवानी का कार्य किया गया है और वित्तीय वर्ष 2021-22 में पच्चीस हज़ार एकड़ भूमि का कार्य को कराने का लक्ष्य रखा गया। तो और दो हज़ार बीस इक्कीस में तो बीस हज़ार लक्ष्य निर्धारित किया गया था, लेकिन अब 2021-22 में पच्चीस हज़ार एकड़ भूमि पर इस कार्य को कराने का लक्ष्य रखा गया है। नेक्स्ट प्रश्न है कि नीलांबर पीताम्बर जल समृद्धि योजना के अंतर्गत 2021-22 में कितने भूमि के उपचार का लक्ष्य रखा गया है? तो नीलांबर पीताम्बर जल समृद्धि योजना के अंतर्गत 2020-21 में दो हज़ार, माफ़ कीजिए, दो हज़ार इक्कीस बाईस में एक लाख हेक्टेयर भूमि के उपचार का लक्ष्य रखा गया है। लगभग अंठानवे हज़ार पैंसठ हेक्टेयर भूमि का उपचार प्रगति पर है और वर्ष 2021-22 में एक लाख हेक्टेयर भूमि के उपचार का लक्ष्य भी रख रख दिया गया है। चलिए अगला प्रश्न है कि वित्तीय वर्ष 2021-22 में राज्य द्वारा मनरेगा योजना के अंतर्गत कितने दिनों के मानव दिवस सृजन का लक्ष्य रखा गया है? 2021-22 के लिए राज्य के द्वारा मनरेगा योजना के अंतर्गत 1100 लाख मानव दिवस के सृजन का लक्ष्य रखा गया है। 1100 लाख मानव दिवस। वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए राज्य के द्वारा मनरेगा योजना के अंतर्गत एक लाख एक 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 हज़ार एक सौ लाख मानव दिवस सृजन का लक्ष्य रखा गया। अब इसके अनुसार प्रस्तावित बजट की राशि जो है वो तीन हज़ार सात सौ सत्तर दशमलव जीरो सात करोड़ रुपए होगी। अगला प्रश्न है कि बाबा साहब भीमराव अंबेडकर आवास योजना के अंतर्गत आगामी वित्तीय वर्ष 2021-22 में और कितने नए आवास बनाने का लक्ष्य रखा गया है? तो बाबा भीमराव अंबेडकर आवास योजना के अंतर्गत आगामी वित्तीय वर्ष 2021-22 में तीन हज़ार नए आवास बनाने का लक्ष्य जो है वो निर्धारित किया गया है। बाबा साहब अम्बेद, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर आवास योजना के अंतर्गत बत्तीस हज़ार दो सौ चौवालीस आवास स्वीकृत करते हुए तेईस हज़ार तीन सौ इक्कीस, इकतीस आवास पूर्ण कर लिया गया है और आने वाले वित्तीय वर्ष में 2021-22 में तीन हज़ार नए आवास बनाने का लक्ष्य रखा गया है। अगला प्रश्न है कि पक्की आवास की उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए वित्तीय वर्ष में कितने नए आवास बनाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है? तो पक्की आवास की उपलब्धता को सुनिश्चित करने के लिए वित्तीय वर्ष में दो लाख पैंतालीस हज़ार नए आवास बनाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। अगला वर्ष है कि पूरे राज्य में दिनांक सोलह एक दो हज़ार इक्कीस से कोविड नाइन्टीन टीकाकरण का शुभारंभ कितने केंद्रों पर किया जा रहा है? तो एक सौ उनतीस केंद्रों पर कोविड नाइन्टीन टीकाकरण का शुभारंभ किया गया, एक सौ उनतीस। अगला प्रश्न है कि 108 आपातकालीन एंबुलेंस सेवा का विस्तार करते हुए पूर्व से संचालित तीन सौ सैंतीस एंबुलेंस के अतिरिक्त वित्तीय वर्ष 2021-22 में कितने नए एंबुलेंस का संचालन आरंभ किया जाएगा? तो इसके अंतर्गत 150 नए एंबुलेंस का संचालन किया जाएगा। थोड़ा सा लोग उसको डिटेल में देखें। 108 आपातकालीन एंबुलेंस सेवा का विस्तार करते हुए पूर्व में संचालित तीन सौ सैंतीस एंबुलेंस के अतिरिक्त वित्तीय वर्ष 2021-22 में इसका आंसर 117 यहाँ लिखा हुआ है, यानी कि इसका आंसर ए होगा। एक सौ सत्रह, एक सौ सत्रह नए एंबुलेंस का संचालन आरंभ किया जाएगा। तो इसका आंसर डी नहीं होगा, इसका आंसर होगा ए। क्या होगा इसका आंसर? ए होगा। यहाँ पर टाइपिंग एरर है। 117 नए एंबुलेंस का संचालन आरंभ किया जाएगा।
ठीक है? अगला प्रश्न है कि आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना को राज्य में कितने योजना के नाम से संचालित करने का निर्णय लिया गया है? तो आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना में किस योजना के नाम से इसको संचालित किया जाएगा? तो आयुष आयुष्मान भारत मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना के नाम से अब इसको संचालित किया जाएगा। तो ये प्रश्न जो है वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ठीक है? एक दो बार मैंने और भी आपको करंट अफेयर्स में भी कराया है इसको। अब अगला प्रश्न है कि रांची जिला के अंतर्गत निर्माणाधीन सदर अस्पताल, जिसे मार्च 2021 के पूर्व पूर्ण करा करके संचालित कर दिया जाएगा, कितने बेड का ये होगा? तो रांची जिला के अंतर्गत निर्माणाधीन सदर अस्पताल, जिसे मार्च 2021 के पूर्व पूर्ण करा करके संचालित किया जाएगा, इसके अंतर्गत 500 बेड होंगे। अब थोड़ा सा हम उसको डिटेल में देखें। रांची जिला के अंतर्गत निर्माणाधीन 500 सस्य वाला, वाले सदर अस्पताल को मार्च 2021 के पूर्व पूर्ण करा करके संचालित कर दिया जाएगा। तो आज 25 प्रश्न और हो गए तो टाइम तो यहीं समाप्त होता है। अब हम लोग नेक्स्ट डे अगला प्रश्न देखेंगे। तो आज की क्लास में बस इतना ही। अगर आपको इस क्लास के पीडीएफ या फिर नोट्स पढ़ने हैं तो आप धुरीना के ई बुक से जुड़ जाइए और ई बुक में फ्री ऑफ़ कॉस्ट ये नोट्स जो हैं अवेलेबल हो जाएँगे। कुछ करेक्शन के साथ मैं इसको फिर से, क्योंकि दो क्वेश्चन जो है जहाँ पर मुझे लगा कि करेक्शन करनी होगी तो उस करेक्शन के साथ मैं वहाँ पर उसको अपलोड कर दूँगी। तो दुमका वाला जो आंसर था वो और एक ये वाला भी, एक सौ सत्रह वाला, एंबुलेंस वाला तो फिर उसको भी हम लोग, मैं करेक्शन कर दूँगी और उसको वहाँ वहाँ अपलोड कर दूँगी। तो आप धुरीना की ई बुक से जुड़िए वहाँ, और टेस्ट लगाना चाहते हैं इस तरीके के प्रश्नों का तो टेस्ट लगाइए कहाँ पर, तो धुरीना पर ही मैं पे टेस्ट ले रही हूँ, तो वहाँ पर आप इसका टेस्ट लगा सकते हैं। तो आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते रहो नेक्स्ट क्लास में, लेते हैं आपसे विदा, धन्यवाद।